नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रदीप आजाद। Rajasthan में यूं तो अपराध और अपराधियों की फहरिस्त कोई छोटी नहीं, लेकिन हाल ही में Alwar जिले से जो तस्वीर निकलकर बाहर आई है वो वाकई हैरान करती है। दरअसल Alwar जिले में पिछले कुछ वक्त में कई ऐसी घटनाएं या यूं कहें घिनौनी वारदातें हुई हैं, जिसके बाद Police के भी कान खड़े हो गए और सरकार की नींद भी खुली। लेकिन एक बार फिर वही सब कुछ दोहरा दिया गया जो वाकई शर्मनाक है। दरअसल अक्सर खबरों में Police पर आरोप लगाए जाते हैं, उसे कटघरे में खड़ा किया जाता है, जो ठीक भी नहीं लगता। लेकिन सवाल ये कि आखिर ऐसा होता क्यों है जिससे कि खाकी पर सवाल या निशान लगे। अब असलियत ये है कि Police हर आम शख्स की नजरों में रहती है और लोग Police से उम्मीद करते हैं कि जहां अगर उसकी मौजूदगी है तो फिर गुनाह होना मुमकिन नहीं, लेकिन अगर होता इसके उलट है तो फिर कोई कुछ नहीं कर सकता। आपको याद होगा करीब 2 साल पहले का वो थानागाजी कांड, जहां एक महिला के साथ उसके पति के सामने ही बदमाशों ने दुष्कर्म जैसी घिनौनी वारदात को अंजाम दिया था। इस घटना के बाद Alwar police महकमे में काफी बदलाव भी किए गए थे। माना गया था कि अब जब सरकार सख्त हो गई तो Police में भी वाकई बदलाव होंगे, लेकिन क्या हुआ इसका अंदाजा आप लगाइए। अब चलिए हाल ही में हुई इस घटना का भी जिक्र कर लेते हैं, जहां खुद Police अधिकारी ही रेपिस्ट बन गया और इस अधिकारी ने तो देखिए उस महिला को ही अपना शिकार बना डाला जो खुद अपना दर्द लेकर Kherli पुलिस थाने पहुंची थी। 3 दिन तक दुष्कर्म की घटना, और वो भी थाने के क्वार्टर में, यानी सरकारी क्वार्टर में। क्या आपको हैरानी नहीं होती इस तरह की घटना को जानकर? आप सोचिए कि जिस महिला की इज्जत को थाना परिसर में ही तार तार कर दिया गया हो तो आम इंसान कैसे इंसाफ की आस कर सकता है। लेकिन यहां एक बात और, Police थाने में ऐसा सब कुछ होता रहा और थाने के मुखिया यानी थाना अधिकारी को खबर भी ना हो, क्या ऐसा संभव है? और अगर वाकई ऐसा हुआ है तो फिर थाने में थाना अधिकारी का तो कोई वजूद ही नहीं रह जाता। किसी भी थाने में पुलिसकर्मियों की तादाद काफी होती है, लेकिन देखिए और सोचिए कि एक Sub Inspector परिवादी महिला की इज्जत से खेलता रहा और ठिकाना भी थाने का क्वार्टर ही चुनता है, लेकिन किसी को पता नहीं होता। वाकई साहब हैरानी होती है। क्या ये माना जाए कि थाने के दूसरे पुलिसकर्मियों को इस शर्मनाक कांड की कहानी पता थी, लेकिन उन्होंने चुप्पी साधे रखी? क्या थानेदार को शक भी नहीं था अपने अधिकारी पर, उसके मिजाज पर, और इतने दिनों में और इतने दिनों में किसी पुलिसकर्मी ने थाना अधिकारी तक ये खबर भी नहीं पहुंचाई होगी, लगता तो नहीं है कि वाकई ऐसा होगा। अब चाहे बड़े पुलिस अधिकारियों ने इस आरोपी पुलिसकर्मियों को कागजी सजा जरूर दे दी हो, लेकिन सवाल तो खड़े हो ही जाते हैं, इन्हें कोई कैसे रोक सकता है। और ये बात भी सही है कि अगर इस मामले की गहन पड़ताल हो तो कई चौंकाने वाले राज भी सामने आ सकते हैं। सामने आ सकते हैं दूसरे पुलिसकर्मियों के नाम भी, जिन्हें हो सकता है इस काले खेल के बारे में पता हो। सामने आ सकती है थानेदार और आरोपी Sub Inspector की आपसी घपलेबाजी या मिलीभगत की कहानी भी। बस जरूरत है कि अब आला अधिकारी मामले को गंभीरता से लें, क्योंकि अगर इस तरह के मामलों पर भी सरकार कठोर नहीं होती है तो हमारी पुलिस के उस नारे का क्या होगा जिसमें कहा जाता है अपराधियों में डर और आम जन में विश्वास, फिर भले ही अपराधी पुलिस वाला ही क्यों ना हो। नमस्कार।